Hello students, welcome back to PSC NIOS। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 10th NIOS Social Science जिसका कोड है 213, उसके most important question answers Hindi और इंग्लिश दोनों मीडियम में। सो वीडियो को लास्ट तक देखें बिना स्किप किए और एक एक क्वेश्चन आंसर्स को आप अच्छे से प्रिपेयर करें बिफोर your exam, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको मोस्ट सेलेक्टेड और रिपीटेड क्वेश्चंस बताने वाली हूँ। सो उनको आप अच्छे से प्रिपेयर कर लें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पहुँचती रहें। वीडियो को लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको Social Science के पेपर का पैटर्न नहीं पता है कि पेपर कैसा आएगा तो उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी अगर आपको Chapters के Notes बनाने हैं अपने पर चैप्टर के हिसाब से तो पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ताकि आप अपने चैप्टर वाइज Notes भी बना सको। तो चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है उच्च न्यायालय एक अपीलीय न्यायालय किस तरीके से है। ठीक है, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि उच्च न्यायालय जो है, जिसको हम हाई कोर्ट बोलते हैं, उसको हम कैसे एक अपीलीय न्यायालय कह सकते हैं। देखो, उच्च न्यायालय एक अपीलीय न्यायालय भी है। जिला स्तर पर स्थित सभी अधीनस्थ मामलों के निर्णयों के विरुद्ध उच्च न्यायालय को अपील सुनने का अधिकार होता है। ठीक है, यानी जितने भी ऐसे अधीनस्थ मामले होते हैं अगर उनके विरुद्ध जाकर के जो है अपील हाई कोर्ट में लगाई जाती है तो उसको सुनने का अधिकार हाई कोर्ट को होता है। दीवानी मामलों में जिला न्यायाधीश के निर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। अगर सत्र न्यायालय ने 7 वर्ष या इससे अधिक का कारावास दिया हो तो उसके निर्णय के खिलाफ जाकर के भी हम उच्च न्यायालय के समक्ष अपील कर सकते हैं। ठीक है, यानी how is the high court an appellate court. High Court is also an appellate court. The High Court has the right to hear appeals against the decisions of all subordinate cases situa-, situated at the district level. यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल के जितने भी, you know, uh, cases होते हैं उनके अगेंस्ट जो है हाई कोर्ट में, uh, सुनवाई हो जाती है। In civil cases the decisions of the district जज can be appeal to the high court if the sessions court has, uh, awarded, uh, imprisonment of 7 years of more or more, uh, it, its decision can be appealed to the High Court. Next question है राज्यपाल की 4 विधायी शक्तियों का वर्णन करना है, यानी describe the 4 legislative powers of the governor, यानी गवर्नर की 4 लेजिस्लेटिव पावर्स को डिस्क्राइब करिए, 4 विधायी शक्तियों के बारे में बताइए। तो देखो, राज्यपाल की विधायी शक्तियां निम्नलिखित हैं। पहली यह है कि राज्यपाल को विधानमंडल का सत्र बुलाने और समाप्त करने की शक्ति है। दूसरी है कि वह मुख्यमंत्री के परामर्श पर विधानसभा भंग कर सकता है। तीसरी है कि वह राज्य विधान परिषद के लगभग 1/6 सदस्यों को मनोनीत करता है। इसके अलावा राज्यपाल के अनुमोदन के बाद ही कोई विधेयक कानून बनता है। तो इस तरीके से ये राज्यपाल की 4 विधायी शक्तियां हैं।
तो इंग्लिश में आंसर देख लेते हैं इसका। The legislative powers of the governor are as follows, यानी जो लेजिस्लेटिव पावर्स हैं गवर्नर्स की वो नीचे लिखी हैं। पहली है the governor has the power to commence and end the session of the legislature. दूसरी है he can dissolve the assembly on the advice of the chief minister. Third है he nominates about one, uh, six members of the state legislative council. And fourth है a bill becomes law only after the approval of the governor. अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए बच्चों तो ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाती है। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से इसके अलावा जो आपके अदर Subjects हैं उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ भी आपको मिल जाती है। टेलीग्राम आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के थ्रू जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सामूहिक जीवन व धर्म व धर्म का समाज पर क्या असर पड़ता है, यानी हमारी जो सोसाइटी है उस पर सामूहिक जीवन और धर्म का क्या इफेक्ट पड़ता है। यानी, अ, इसके द्वारा देखो संयुक्त परिवार में रहने की प्रथा चल पड़ी, जिसके कारण सामान्य विश्वास, आपसी कार्य जैसे कि व्यापार, राजनीतिक और सुरक्षा आदि। मतलब जैसे, अ, इंसान एक जॉइंट फैमिली में रहता है ना, ऐसे ही, अ, इसमें इसकी वजह से, अ, लोगों का जो है संयुक्त परिवार में रहने की प्रथा चल पड़ी, जिसकी वजह से ही, अ, जिसके, अ, सामा-, कारण सामान्य विश्वास आपस में लोगों का मजबूत हुआ, आपसी कार्य लोग एक दूसरे के करने लगे जैसे कि व्यापार, राजनीतिक और सुरक्षा। सामान ज़्यादा मजबूत तथा काफ़ी चलने वाले हो गए और इसकी वजह से कार्य की क्षमता भी बढ़ गई थी। यानी what impact did collective life and religious have on society. Due to this, the practice of living in joint families started, due to which common trust, mutual work such as business, political and security, etc. The goods became stronger and more durable. Because of this, the work capacity had increased. चलिए फोर्थ क्वेश्चन है, आग की खोज का क्या महत्व है, यानी what is the impact importance of discovery of fire. यानी देखो अगर आज आप जो है इमेजिन करो, अगर आज आपके जीवन में आग ही नहीं होती तो क्या होता, मतलब खाना क्या पका हुआ मिलता है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आग की खोज पर डिपेंड करती हैं। तो देखो आग की खोज का अत्यधिक महत्व है। मध्य पाषाण युग में आज आग की खोज हुई। आग की खोज के परिणाम स्वरूप यानी इसका रिजल्ट ये रहा कि मध्य पाषाण युग के लोग अब निर्भय होकर जंगलों में रहने लगे, ठीक है, क्योंकि आग से जानवर डरते थे। ये अपनी अपनी गुफाओं के सामने आग जलाकर रख लेते थे जिससे जानवर उनके समीप उनके पास ना आ सके। अब लोगों को खाना पकाने का एक साधन मिल गया जिससे खाना स्वादिष्ट बनने लगा। यानी देखो इससे पहले लोग कच्चा खाना खाते थे तो वो स्वादिष्ट नहीं लगता था, तो इससे कई सारे बेनिफिट हो गए। लोग सर्दी के मौसम में आग से अपनी सुरक्षा भी करते थे और साथ साथ इन्हें रोशनी भी मिलती थी, मतलब लाइटिंग भी वहाँ पर रहती थी। अब इंग्लिश में इसको देख लेते हैं, what is the importance of discovery of fire, यानी जो फायर की डिस्कवरी हुई उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो देखो discovery of the fire is at, is of utmost importance, यानी जो फायर की डिस्कवरी है वो काफ़ी इंपॉर्टेंस है। Fire was discovered in the middle stone age. As a, as a result of the discovery of the fire, the people of Middle Stone Age now started living in the forests fearlessly because animals were afraid of on fire.
They used to keep fires lit in front of their caves so that animals could not come near them. So people got a means of cooking which made food tasty. People used to protect themselves from the during the monsoon season. At the same time they also got light. तो ये सारे बेनिफिट्स थे जो, अ, मिडिल एज के जो लोग थे, मिडिल स्टोन एज के जो लोग थे, उनको बेनिफिट मिला आग से। चलिए अभी अगला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, which is question number 5। सो ये क्वेश्चन है हमारा कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई और इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या था। ठीक है, तो देखो मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ छह में एन एच आगा खां के नेतृत्व में ढाका में की गई। इसके संस्थापक अध्यक्ष सलीम उल्लाह खान थे और मुस्लिम लीग की स्थापना का जो मुख्य उद्देश्य था वो मुसलमानों के अधिकारों की रक्षा करना और उन्हें उन्नत करना और उनकी ज़रूरतों को सरकार के सामने रखना था। यानी इसका उद्देश्य क्या था? मुसलमानों की रक्षा करना, उनके अधिकारों की रक्षा करना और उनकी ज़रूरतों को सरकार के यानी गवर्नमेंट के सामने रखना। मुस्लिम लीग के नेताओं का मानना था कि मुसलमानों की रक्षा तभी की जा सकती है जब इसका प्रतिनिधित्व किसी मुस्लिम समाज का हो। यानी उनका ये मानना था कि मुसलमानों, अ, की जो रक्षा है वो तभी वाकई में की जा सकती है जब उनका जो लीडर है ना, रिप्रेजेंटेटिव है, वो किसी मुस्लिम समाज का ही इंसान हो खुद भी। तो देखिए, when was the Muslim League established, what was the main objective of its establishment? So Muslim League was established on December 13, 1906 by N.H. Made in Dhaka under the leadership of Aga Khan. Its founding president, uh, was Salimullah Khan. The main objective of establishing the Muslim League was to protect and advance the rights of Muslims and to put their needs before the government. The leaders of the Muslim League believed that Muslims could be protected only when its representative was from a Muslim community. चलिए let's see the question number 6 जो कि आपके सामने है। ये क्वेश्चन है हम लोग का साइमन कमीशन के ऊपर। साइमन कमीशन को भारत छोड़ने को क्यों कहा गया, यानी why was the Simon Commission asked to leave India? देखो, नवंबर 1927 ईस्वी को सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में 7 सदस्यीय एक दल भारत आया। किसकी अध्यक्षता में? अ, जॉन, सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में 1927 ईस्वी को एक दल भारत आया, क्योंकि इस समय भारत की राजनीतिक स्थिति अत्यंत दयनीय थी, इसलिए इसका मुख्य उद्देश्य यहाँ के संवैधानिक सुधारों के विषय में विचार करना था। इस कमीशन में भारतीय नहीं थे, अतः भारत छोड़ने के लिए कहा गया। तो देखिए, why was the Simon Commission asked to leave India, यानी on November 1927 a 7 member team headed by Sir John Simon came to India. Since the political situation of India at this time was very pathetic, therefore its main objective was to consider the constitutional reforms here. There were no Indians in this commission, hence he was asked to leave India. Next question है, सभ्यता का विकास कैसे हुआ, ठीक है, यानी सिविलाइजेशन जो है वो किस तरीके से डेवलप हुई, how did civilisation develop.
मनुष्य उन्नति करते हुए धीरे धीरे आगे की ओर अग्रसर हुआ, आगे की ओर बढ़ा। बड़ी मात्रा में कृषि एवं पशुपालन होने लगा और उसका संचार भी करने लगा ताकि वह आगे काम आ सके। इसका रिजल्ट ये हुआ कि अब लोगों के पास समय बचने लगा, मतलब टाइम उनके पास होने लगा, जिससे धीरे धीरे सिविलाइजेशन यानी सभ्यता का विकास हुआ। चित्र बनाना, मूर्ति बनाना, संगीत और अन्य ऐसी कलाओं का भी विकास हुआ। अब लोगों के पास सूखना और उनकी निजी जीवन की चीज़ें पूरी होने लगी, ठीक है, तथा उनका जो ध्यान है अन्य बातों की तरफ पड़ा और लोगों का शहरी ज़िंदगी में फिर प्रवेश हुआ। How did civilization developed? Man gradually moved forward while progressing. Agri- agriculture and animal uh, husbandry started talk, taking place on a large scale, and their communication also started so that it could be useful in future. The result was that people started saving time, which led to the development of civilization. Painting, sculpture, music and other such arts also developed. Now people had comforts and their personal life started getting fulfilled. Their attention turned towards these other things and people entered urban life. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि आपके सामने है। भारत छोड़ो आंदोलन का क्या महत्व है? ये भी काफ़ी Important Question है, मल्टीपल टाइम रिपीटेड है। यानी what is the importance of quick quit India movement. देखो, द्वितीय विश्व युद्ध के समय यानी जब दूसरा विश्व युद्ध हुआ उस टाइम पर गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन चलाया। तो इस पर सरकार ने कांग्रेस का गैर कानूनी घोषित कांग्रेस को गैर कानूनी घोषित कर दिया। कठोर दमन चक्र चलाया गया, लाखों व्यक्ति बंदी बनाए गए, लेकिन भारतीय न रुके न झुके, बदले की भावना से भर गए। लगभग 250 रेलवे स्टेशन और 560 डाकखाने नष्ट कर दिए गए। 250 पुलिस चौकियों पर भी पर भी हमले किए गए। अब अंग्रेजी सरकार जान गई कि भारतीय स्वतंत्रता से वंचित रखना कठिन ही नहीं असंभव है। ठीक है, What is the importance of Quit India movement? During the Second World War, Gandhiji launched the Quit India movement. On this, the government declared Congress illegal. A harsh, uh, a harsh repression, uh, repression cycle was carried out. Lakhs of people were taken prisoner, but the Indians neither stopped nor bowed down. Filled with the feeling of revenge, about 250 railway stations and 560 post offices were destroyed. 250 police posts were also attacked. Now the British government knew that depriving India of independence is not only difficult but impossible. So ये था कि भारत छोड़ो आंदोलन का ये पूरा महत्व था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इंडेंचाई से आप क्या समझते हैं, यानी what do you understand by indenture. तो देखो, इंडेंचाई मजदूर से तात्पर्य वह व्यक्ति है जिसे एक संविदा के आधार पर एक निर्धारित समय अवधि के लिए किन्हीं दूसरे व्यक्तियों के लिए काम करना पड़ता है। ठीक है, यानी इंडेंचाई एक ऐसा इंसान है कि जिसे किसी आ, मतलब संविदा के फिक्स पीरियड टाइम के लिए, ठीक है, एक लेबर की तरह होता है इंसान और फिक्स पीरियड टाइम के लिए किसी दूसरे इंसान के लिए काम करना होता है। उस व्यक्ति को विदेश किसी नए स्थान पर काम करना पड़ता है और उसके बदले में उसे यात्रा करने के लिए किराए का भुगतान, आवास और खाना दिया जाता है। यानी What do you understand by Indian child? Indian child laborer means a person who has to work for other people for a fixed period of time on the basis of contract. Contract पर ये लोग काम करते हैं। The person has to work in a new place abroad and in return he is given fair payment, यानी उसको किराया भाड़ा भी दिया जाता है, accommodation and food for the journey. Journey. चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मैपिल्ला विद्रोह किसे कहते हैं, यानी what is called Mappila rebellion. देखो, मैपिल्ला भाड़े पर खेती बाड़ी करने वाले भूमिहीन मजदूर और मालाबार क्षेत्र के मछुआरे मुसलमान थे। ये आपको पता होनी चाहिए। मैपिल्ला कौन थे? भाड़े पर खेती करने वाले, यानी किराए पर एक तरीके से खेती करने वाले, जिनके पास जमीन नहीं थी, ये मजदूर मालाबार क्षेत्र के मछुआरे मुसलमान थे। मालाबार क्षेत्र पर अंग्रेजों के अधिकार करने और नई भूमि कानूनों के साथ जमीन के मालिकों द्वारा अत्याचारों ने मैपिल्ला लोगों को अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए उकसाया, जिसे हम मैपिल्ला विद्रोह के नाम से जानते हैं। तो छोटी सी डेफिनेशन है, इसको आपको याद करना है, ठीक है। Mappillas were Muslim hired cultivators, landless labourers and fisherman of the Malabar region. The British takeover of the Malabar region and atrocities by landlords, uh, landon, landowners, along with new land laws, provoked the Mappila people of rebel against the British in what we know as the Mappila Rebellion. Next question है, भारत में 19वीं शताब्दी के धर्म सुधार आंदोलनों के संबंध में चार बातें बताइए। ठीक है, यानी ये जो धर्म सुधार आंदोलन थे भारत में 19वीं शताब्दी के अंदर जो धर्म सुधार आंदोलन थे उनके बारे में आपको चार पॉइंट्स बताने हैं। तो देखो, 19वीं शताब्दी के धर्म सुधार आंदोलनों के संबंध में चार बातें निम्नलिखित हैं। पहली ये है कि 19वीं शताब्दी के सुधारकों में अधिकतर को भारतीय परंपराओं, दर्शनों और धार्मिक ग्रंथों की गहरी जानकारी थी। उनके विचार अधिकतर मामलों में लोकतंत्र एवं समानता के पश्चिमी विचारों और सिद्धांतों से प्रभावित थे। दूसरी है कि सुधारकों की धर्म पर आलोचना, परंपरा और आधुनिकता दोनों आधार थी, आधार पर थी। तीसरी है कि बहुत सी ऐसी सामाजिक बुराइयाँ भारत में थीं जो धर्म के नाम पर समाज में व्याप्त थीं। यद्यपि इन्हें प्रयासों द्वारा समाप्त किया जा सकता था यदि धर्म इन्हें आश्रम देना बंद कर दे, अर्थात वह उस वक्त संभव था जब स्वयं धर्म में सुधार हो। उन्होंने परंपराओं, विशेषतः धार्मिक पुस्तकों का हवाला देते हुए यह पक्ष रखा कि 19वीं शताब्दी के दौरान धार्मिक जीवन में प्रचलित मान्यताएँ वास्तविक धर्म का भाग नहीं हैं। चलिए स्टूडेंट्स, अगर आपको ये पीडी, पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये पीडीएफ मिल जाएगी। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, tell four things regarding the religious reform movements of the nineteen century in India. मतलब यही क्वेश्चन का हम लोग इंग्लिश मीडियम में देखने वाले हैं इसको। तो देखिए, following are four things regarding the religious reform movements of the nineteen century. Most of the reformers of the nineteen century had deep knowledge of Indian traditions, philosophies and religious texts. His views were in most cases um, influenced by Western ideas and principles of democracy and equality. Second है the reformers criticism of religion was based on both tradition and modernity. Third है there were many such social evils in India which were prevalent in the society in the name of religion, although these could be uh, eliminated with efforts. If the religion stops giving them ashrams, that is possible only when the religion itself improves. And the fourth is sitting, uh, sitting traditions, especially religious books. He urged that the beliefs prevalent in religious life during the 19th century were not a part of real religion. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जो कि है उन स्थितियों की व्याख्या कीजिए जिनमें राज्यपाल अपनी विधायी शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। मतलब वो कौन-कौन सी सिचुएशंस हैं जिनमें राज्यपाल जो है वो अपनी विधायी शक्तियों का इस्तेमाल कर सकता है, जो उसके पास शक्तियां हैं उनको उपयोग में ला सकता है। तो देखो, राज्यपाल राज्य का प्रधान होता है, वह मंत्री परिषद की सहायता से राज्य का शासन भी चलाता है। भारत के प्रत्येक राज्य में राज्यपाल की व्यवस्था की गई है, मतलब हर एक राज्य में राज्यपाल होता है। व्यवहार में राज्यपाल की सभी वैधानिक शक्तियों का प्रयोग मुख्यमंत्री के नेतृत्व में राज्य मंत्री परिषद के द्वारा किया जाता है। राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है और उसके परामर्श पर राज्य मंत्री परिषद के अन्य मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है। मुख्यमंत्री का यह सारा संवैधानिक दायित्व है, यानी उसका एक संवैधानिक जो है फर्ज है कि वह राज्यपाल को राज्य प्रशासन के बारे में सूचनाएं तथा प्रस्तावित विधेयक के संबंध में सूचनाएं मांग सकता है। कुछ विशेष परिस्थितियों में संविधान ने उसे अपने विवेक के आधार पर कार्य करने की अनुमति प्रदान की है। मतलब कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिसमें राज्यपाल जो है अपने उन सिचुएशंस को देखते हुए अपने विवेक यानी अपनी आ, समझ के हिसाब से कार्य करने के लिए वो आ, उसको अनुमति दी गई है। Explain the situations in which the governor can exercise his legislative powers. Answer है the governor is the head of the state, यानी गवर्नर कौन होता है, हर एक स्टेट का हेड होता है। He runs the governments of the state with the help of the council of ministers. There is a provision of governor in every state of India. In practice, all the statutory powers of the governor are exercised uh, by the state council of ministers under the leadership of the chief minister. The governor appoints the chief minister and on his advice other ministers of the state council uh, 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 state council of ministers are appointed. It is the constitutional responsibility of the chief minister to ask the governor for uh, information about the state administration and the information regarding the proposed bill. In some special circumstances, the Constitution has given him permission to act on the basis of his discretion. तो इस तरीके से यहाँ पर हमने देखी है कि राज्यपाल अपनी विधायी शक्तियों का प्रयोग कौन-कौन सी कंडीशंस में, कौन-कौन सी सिचुएशंस में कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो कि आपके सामने है। इसमें कहा जा रहा है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे होती है। ये भी मल्टीपल टाइम रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको भी आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है।
How are high court जजेस अपॉइंटेड, यानी हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय के जो जजेस होते हैं उनको अपॉइंट कैसे किया जाता है, उनकी नियुक्ति कैसे होती है। देखो, न्यायाधीशों की नियुक्ति उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के समय राष्ट्रपति अनिवार्यतः भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श लेते हैं, यानी सलाह मशवरा लेते हैं। ठीक है, वह संबंधित राज्य के राज्यपाल से भी परामर्श ले सकते हैं। अन्य न्यायाधीशों को नियुक्त करते समय राष्ट्रपति संबंधित उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से भी परामर्श, परामर्श ले सकते हैं। भारत के मुख्य न्यायाधीश का स्थानांतरण दूसरे उच्च न्यायालय में भी कर सकते हैं। भारत में यह परंपरा विकसित हुई है कि उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर राज्य से बाहर के व्यक्ति को ही नियुक्त किया जाता है। How are high court जजेस अपॉइंटेड, यानी अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस। देखिए, द जजेस of the high court are appointed by the president. President के थ्रू उनको अपॉइंट किया जाता है। While appointing the Chief Justice of High Court, the President compulsorily consult the Chief Justice of India. He can also consult the Governor of the concerned state. While appointing the other judges, other judges, the President may also consult the Chief Justice of the Justice of the concerned High Court. The Chief Justice of India can be transferred to the another High Court. A tradition has developed in India that only a person from outside the state is appointed to the post of Chief Justice of the High Court. चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान के किस अनुच्छेद में समानता के अधिकार पर बल दिया गया है, यानी in which article of the constitution has the right to equality been emphasised. देखो, संविधान के अनुच्छेद 14 में उल्लेख किया गया है कि धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान अथवा इनमें से किन्हीं के भी आधार पर किसी नागरिक के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। इन संवैधानिक प्रावधानों ने देश के सामाजिक, राजनीतिक तथा आर्थिक विकास में समाज के पिछड़े वर्गों यानी अधिकार विहीन वर्गों की भागीदारी भी सुनिश्चित की है। यानी समाज का हर वर्ग, हर तबका, हर एक इंसान एक समान है, हर एक जाति का, हर एक धर्म का इंसान, व्यक्ति एक समान है। देखो आंसर इट इज आंसर क्या है हमारा इसका, it is mentioned in article 14 of the constitution that no citizen shall be discriminated, किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा against on the basis of religion, race यानी रंग भेद के आधार पर, रिलीजन के आधार पर, कास्ट के आधार पर, sex, place of birth of any of them, किसी चीज़ के आधार पर भी, किसी चीज़ के बेस पर भी किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा। These constitutional provisions have ensured the participation of backward classes, यानी, uh, of the society in the social, political and economic development of the country. ठीक है, तो ये हमने देखा है कि ये आर्टिकल 14 है जो समानता के अधिकार पर बल दिया है और इसके अकॉर्डिंग सभी लोग किसी भी जाति, धर्म, समुदाय, लिंग के हर एक इंसान एक समान है।
अगला क्वेश्चन है, समाज सुधार के क्षेत्र में जो ज्योतिबा फूले और उनकी पत्नी के योगदानों के बारे में बताइए। यानी give a brief account on the contributions of Jyotiba Phule and his wife in the field of social reform. ठीक है, यानी इन दोनों का, ज्योतिबा फूले और उनकी जो वाइफ थी, इन दोनों के जो ने जो योगदान दिए ना, किसमें, समाज के सुधार के क्षेत्र में, समाज सुधार के क्षेत्र में जो इनके योगदान थे उसके बारे में आपको बताने हैं। तो देखो, ज्योतिबा फूले और उनकी पत्नी ने नागरिकों एवं दलितों की समस्याओं पर अपना ध्यान केंद्रित किया और 1848 में पूना में लड़कियों को शिक्षा देने के उद्देश्य से एक स्कूल खोला। इसके अलावा ज्योतिबा फूले ने सत्य शोषक समाज का गठन किया जो निम्न जातियों का को शोषण और अत्याचार से बचाती है। आंसर देख सकते हैं, Jyotiba Phule and his wife focus their attention on the problems of citizen and Dalits and opened a school in the Pune in 1848 with the aim of providing education to girls. Apart from this, Jyotiba Phule reformed the Satya Shodhak Samaj, which protects the lower caste from exploitation and oppression. तो ये हमने देखा है कि भाई समाज सुधार में जो ज्योतिबा फूले थे उनकी वाइफ था, उनका क्या कंट्रीब्यूशन था। विद दिस हमने यहाँ पर 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर लिए हैं। आई होप आपने वीडियो को लास्ट तक देखा होगा। अंत तक बने रहने के लिए thank you so much. Video को लाइक शेयर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर NIOS बोर्ड रिगार्डिंग कोई भी डाउट है, क्वेरी है, तो इस नंबर को PSC NIOS के नाम से सेव करके रखें और इस पर आप व्हाट्सएप के थ्रू भी कॉन्टैक्ट कर सकती हैं। अगर आपको अक्टूबर 2023 का एडमिशन लेना है तो उसके लिए भी आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से एंड रीजनेबल चार्जेस में आपका एडमिशन कराया जाता है। अगर आपको नोट्स चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर चाहिए या फिर आपको किसी कोर्स में एनरोल होना है तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लो। ऐप का नाम है Pi Study Circle, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए, do like share comment subscribe और ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको काफ़ी सारी यूजफुल वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे, उनको देख करके फ़ायदा उठाइए और एग्जाम में अच्छा स्कोर करिए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Thank you so much and good bye.